आपदा से जीत तक कारोली टाकाक्स की अड़चनों को झुकने ना देने वाली आत्मा एक समय की बात है, एक ऐसी दुनिया में जो शूटिंग के महान लीजेंड और कठोर प्रतिस्पर्धा से भरी हुई थी, वहां एक आदमी रहता था जिसका नाम कारोली टाकाक्स था। वह हंगरी से थे और पुरुषों के 25 मीटर रैपिड-फायर पिस्टल में दुनिया के सर्वश्रेष्ठ पिस्टल शूटर के रूप में मशहूर थे। कारोली ने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में विजय प्राप्त की थी और उनका लक्ष्य सबसे बड़े मंच पर ओलंपिक पर था। डॉट 1940 के नज़दीक आते ही कारोली ने संकल्प से भरी हुई मेहनत की थी, अपने प्यारे देश के लिए सोने का पदक प्राप्त करने के सपने से प्रेरित होकर। हालांकि भाग्य ने उसके लिए एक अप्रत्याशित परिवर्तन रखा था। 1938 में उसकी एक सामान्य सेना सत्र के दौरान दुर्घटना हो गई। उसके दाहिने हाथ में एक हैंड ग्रेनेड फट गई, जिससे उसका हाथ अपंग हो गया और उसके ओलंपिक गौरव के सपने टूट गए। डॉट एक महीने तक अस्पताल में रहने के बाद कारोली के सामर्थ्य का महत्वपूर्ण निर्णय प्राप्त हुआ। वह अपनी दुखभरी सोच को अपनाकर और अपने सपनों को छोड़कर हार मान सकते थे, या फिर वह अपनी आंतरिक शक्ति को जुटाकर और संभावनाओं के क्षेत्र का पता लगा सकते थे। विपरीतता को अपने आप को परिभाषित नहीं करने देने के लिए निर्धारित होकर कारोली ने आगे बढ़ने का निर्णय लिया। हाथ खो चुके होने के बावजूद उसे अपने पूरी तरह से काम करने वाले और स्वस्थ बाएं हाथ में संतुष्टि मिली, अंधकार के बीच एक आशा की दीपक। कारोली के पास सफलता प्राप्त करने की एक अड़चन नहीं थी। अपने दाएं हाथ के बैकग्राउंड को नज़रअंदाज करते हुए उन्होंने अपने आप को एक भयानक शूटर बनने के लिए खुद को प्रशिक्षित करने की एक अकेली यात्रा पर उतारा। चुपचाप और दृढ़तापूर्वक उन्होंने अपनी क्षमताओं को धुंधलाने के लिए कठोरता से मेहनत की। किसी को अपने लक्ष्यों के बारे में बताने से इनकार करते हुए डॉट साल उन्नीस सौ उनतालीस में कारोली राष्ट्रीय पिस्तौल शूटिंग चैंपियनशिप पर सामने आए, जिससे उनके साथी शूटर चकित हो गए। वे उन्हें संवेदना भरी श्रद्धांजलि देकर चैंपियनशिप में भाग न लेने के बावजूद उपस्थित होने की शक्ति की प्रशंसा करते हुए उनके पास आए। उन्हें यह नहीं पता था कि कारोली ने सिर्फ निगरानी करने के लिए नहीं आए थे, बल्कि प्रतियोगिता में शामिल होने के लिए आए थे। अपनी आंखों में संकल्प की चमक के साथ उसने अपना नया शूटिंग हैंड प्रकट किया। वह बाएं हाथ को जो संघर्षपूर्ण प्रशिक्षण के महीनों के माध्यम से एक पावर हाउस बना चुका था। डॉट उपस्थित सभी लोग चौंक गए, उनकी साहसिकता से आश्चर्यचकित हुए।
उन्हें हैरत में देखते रहे, जैसे कारोली ने अपनी बाएं हाथ की प्रतिभा को प्रकट किया, जो कि दुनिया के निशानेबाजों को उनकी अटल साहसिकता और अदम्य इच्छा शक्ति के कारण आश्चर्यचकित कर रही थी। डॉट हालांकि 1940 और 1944 के ओलंपिक्स कारोली की शानदार कौशल कभी नहीं देख पाएंगे क्योंकि विश्व युद्ध के अंधेरे बादल ने इसकी रोक लगा दी थी। फिर भी अड़चन से नहीं डरते हुए उन्होंने तत्परता से प्रशिक्षण जारी रखा, अपनी ऊर्जाओं को 1948 के लंदन ओलंपिक की ओर चलाते हुए। अंत में वह दिन आया जब दुनिया एक शूटिंग महान की विजयपूर्ण वापसी को देखेगी। डॉट कारोली टाकाक्स अपने प्रतियोगियों के बीच महान खड़ा होते हैं, उनका बायां हाथ स्थिर होता है और उनका हृदय जीत की ज्वालामुखी से भरा होता है। पूरी दृढ़ता के साथ उन्होंने स्वर्ण पदक को जीता, जिससे उनका नाम ओलंपिक इतिहास की पुस्तकों में लिखा गया। दुनिया आश्चर्य में देखती रही जब उन्होंने उन्नीस सौ बावन ओलंपिक में यही कार्य फिर से दोहराया, जो साबित करता है कि उनकी पहली जीत कोई भाग्यशाली हादसा नहीं था। कारोली टाकाक्स की कहानी हम सबके लिए एक महत्वपूर्ण सीख रखती है। यह हमें सिखाती है कि जीवन में कुछ भी महत्वपूर्ण हासिल करने के लिए हमें सही दृष्टिकोण और अटूट इच्छा शक्ति की आवश्यकता होती है। कौशल और तकनीकें सीखी और सिखाई जा सकती हैं, लेकिन हमारे कार्यों के पीछे चलने वाला उत्साह, सफलता की इच्छा हमारे अंदर बसता है। अटल निश्चय, बेकाबू मेहनत और अड़ोस प्रवृत्ति के माध्यम से हम महानतम कठिनाइयों को दूर कर सक। यह निरंतर संकल्प, बेमतलब मेहनत और अड़ोस प्रकृति के माध्यम से ही है कि हम सबसे बड़ी परेशानियों को पार करके और अपने सपनों के शिखर तक उठकर आ सकते हैं।